तो आपने अक्सर बहुत सारे लोगों को देखा होगा, वो keyboard बिल्कुल भी नहीं देखते हैं, चाहे तो आप उनकी आंखों पे पट्टी बांध दो और आप बोलते जाओ तो आपके बोलने के साथ में टाइप करते जाएंगे। ऐसा आप भी कर सकते
अगर हर रोज कुछ नया सीखने की प्रचंड इच्छा रखते हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा लेना और ऑल पर क्लिक कर देना।
तो यहाँ पे हम बात करें इस तरह की typing की कि जिसमें आप गलतियाँ तो बहुत कम करें लेकिन साथ में आपकी स्पीड बढ़ती जाए। गलतियाँ कब आप कम करेंगे? जब आपको पता चलेगा कि गलती आपने कहाँ कहाँ पे की है। देखो, पुराने टाइपराइटर में क्या होता था कि वहाँ पे जो बैक स्पेस का बटन था वो नहीं होता था। जब भी आप कुछ भी टाइप करते थे गलत तो आपको सामने दिखता था और आपको पता चलता था कि मैंने यहाँ पे गलती की है, ये अक्षर टाइप करने में मुझे परेशानी हो रही है और इस पे मुझे सुधार करना है, या आपके जो टीचर थे वो बताते थे। लेकिन अभी क्या हो गया है, अभी आ गया है Computer का ज़माना। तो अब आपके हाथ में बैक स्पेस का बटन रहता है और आप जब भी कुछ गलत टाइप करते हैं तो बैक स्पेस को जल्दी से प्रेस करते हैं, फिर दोबारा से आप टाइप करना शुरू कर देते हैं। तो जब आप टीचर को दिखाते हैं तो वो जो गलतियां हैं वो दिखाई ही नहीं देती हैं। तो तुरंत बैक स्पेस को कैसे आप रोकेंगे? क्योंकि जैसे आप कुछ भी गलत टाइप करते हैं तो बैक स्पेस पे अपने आप से हाथ चला जाता है। अब ये हाथ कितना भी बैक स्पेस के ऊपर चला जाए, आप बैक स्पेस को प्रेस नहीं कर पाएंगे, तभी आपको आपकी गलतियां दिखाई देंगी। तो पहले तो हम जान लेते हैं कि बैक स्पेस को डिसेबल कैसे करते हैं। तो सबसे पहले जाइए आप अपने ब्राउज़र में और टाइप कीजिए auto hotkey dot com और यहाँ से इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करंट वर्जन पे आपको क्लिक करना है और ये छोटा सा जो एप्लीकेशन है वो आपके Computer में डाउनलोड हो जाएगा इस तरह से। इस पर डबल क्लिक करके इसे रन कीजिए और अपने Computer में इंस्टॉल कर लीजिए। इसके बाद आपको सिंपल करना क्या है कि यहाँ से जाना है और नोटपैड की फाइल को ओपन करना है। नोटपैड में आपको टाइप करना है बैक स्पेस और दो बार यहाँ पे कॉलन को प्रेस करना है। इसका जो कोड है मैं description में दे दूंगा। इसके बाद आपको टाइप करना है एंटर। इसके बाद इस फाइल को यहाँ से सेव करना है। सेव करने के लिए आप इसे डेस्कटॉप पे ले जाइए, इसकी लोकेशन को डेस्कटॉप पे ही सेव करना है। उसके बाद आपको इस फाइल को कोई भी एक नाम दे देना है। तो मैं यहाँ फाइल को भी जो नाम है वो भी बैक स्पेस ही दे देता हूँ। उसके बाद लगाना है आपको डॉट और उसके बाद आपको ए के एच टाइप करना है और इसे सेव कर देना है। तो इससे होगा क्या है कि ये फाइल यहाँ पे आपको देख रहा है अभी डेस्कटॉप पे जो आइकन है यहाँ पे आके सेव हो जाएगी। इसके बाद इस नोटपैड की फाइल को बंद कर दीजिए। अब डेस्कटॉप पे जो एप्लीकेशन आपके सामने बन के आई है उस पर डबल क्लिक करिए। ऐसा करने से ये एप्लीकेशन रन हो जाएगी और आपके टास्क बार में आपको दिखाई देने लग जाएगी। अब आपको एम एस वर्ड ओपन करना है और यहाँ पे typing शुरू कर देनी है। इसके बाद जब भी आप बैक स्पेस प्रेस करने की कोशिश करेंगे तो वो आप नहीं कर पाएंगे। इससे टेम्परेरी आपका जो बैक स्पेस है वो डिसेबल हो जाएगा। अब इसको दोबारा एनेबल करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है टास्क बार में और ये जो एच वाला आइकन है इस पर राइट क्लिक करके इसे एक्सिट कर देना है।
तो इसके बाद से जो आपका बैक स्पेस है वो काम करना शुरू कर देगा। तो इस तरह से typing की प्रैक्टिस करते समय आप टेम्परेरी तौर पर बैक स्पेस को डिसेबल रख सकते हैं, जिससे आपकी जो गलतियाँ हैं वो आपको दिखाई देती रहें।
आपको याद ही होगा, आज से दो महीने पहले मैं सतीश जी के ऑफिस गया था मुंबई में, और वहाँ पे मैं उनके स्टाफ से मिला। उनके स्टाफ में दो फीमेल स्टाफ थे और वो अच्छी खासी सैलरी ले रहे थे। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, देखो वो सैलरी क्यों ले रहे थे, क्योंकि उनके पास एक ऐसा स्किल था जिसके थ्रू वो किसी भी ऑफिस में जाकर वो काम कर सकते थे। इस रक्षाबंधन आप भी अपनी बहन को एक ऐसा गिफ्ट दे सकते हो जिससे वो अपने स्किल्स को और भी ज़्यादा मजबूत कर सकती है। और रक्षाबंधन पर विशेष मेरी तरफ से एक गिफ्ट रहेगा जो सरप्राइज के तौर पे आपके घर पे जाएगा, जिसको आप अपनी बहन को गिफ्ट कर सकते हैं। ये मेरी तरफ से अभी सीक्रेट है, जब आप बॉक्स खोलोगे तब आपको पता चलेगा।
तो वीडियो के नीचे description में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आपको पहुंच जाना है हमारी वेबसाइट pcskill.in पर, और यहाँ पर आपको दिखाई देगा हमारा सबसे popular course A to Z computer mastery pen drive course.
हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये शॉर्टकट की प्रिंट किया हुआ स्पेशल मग, जिसको आप अपनी टेबल पे रख सकते हैं या किसी को गिफ्ट कर सकते हैं। इस पे जो शॉर्टकट्स दिए गए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्टकट हैं। इसके साथ में हम फ्री में देने वाले हैं ये माउस पैड, जिस पे भी बहुत सारे शॉर्टकट्स जो हैं, बहुत यूजफुल शॉर्टकट प्रिंट हैं, जिसको आप अपनी टेबल पे रख सकते हैं। ये प्रीमियम माउस पैड, ये प्रीमियम माउस पैड आपको याद दिलाता रहेगा काम करते समय उन शॉर्टकट्स के बारे में। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये हिंदी कीबोर्ड शॉर्टकट का जो स्टिकर है वो, जिसे आप कीबोर्ड पे लगा के हिंदी typing सीख सकते हैं। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में एक्सेल कीबोर्ड शॉर्टकट्स की ये स्टिकर्स, जिसे आप अपने कीबोर्ड पे लगाकर सिर्फ 10 मिनट के अंदर एक्सेल के एक्सपर्ट बन सकते हैं। हम देने वाले हैं बिल्कुल फ्री में ये पीडीएफ ई बुक्स, जो आपको आपके काम में हेल्प करने वाली हैं। हम बिल्कुल फ्री में देने वाले हैं ये 1800 प्लस शॉर्टकट्स के पीडीएफ जो आपकी हेल्प करने वाले हैं आपके काम के अंदर। इसमें Word, Excel, PowerPoint, Tally, Photoshop, Corel Draw, page maker, ये ऐसे सारे जो सॉफ्टवेयर हैं उनके शॉर्टकट्स दिए गए हैं जिन्हें आप बड़े आसानी के साथ में यूज़ कर सकते हैं। हम बिल्कुल फ्री में देने वाले हैं ये प्रैक्टिस फाइल, जिससे आप कभी भी कोई भी चीज़ सीखते समय इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये सब कुछ आपको कहाँ मिलेगा? ये मिलेगा आपको हमारे इस पेन ड्राइव कोर्स के अंदर, जिसमें 1000 से ज़्यादा लेसन है, बिल्कुल हिंदी शुद्ध सरल भाषा में। और ये पेन ड्राइव कोर्स बिल्कुल ऑफलाइन चलता है, यानी टीवी पे आप इसे चला सकते हो, फ़ोन पे चला सकते हो, आप इसको अपने लैपटॉप और Computer पे भी चला सकते हो। और इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका डेटा जो बचना है ना वो तो पूरा बचेगा। अनलिमिटेड टाइम, जितनी बार आप देखना चाहो, यानी लाइफ टाइम एक्सेस के साथ। अगर आप एक साल का कोर्स कहीं से भी लेते हो ना तो दो ढाई हज़ार रुपये का आता है, लेकिन ये जो पेन ड्राइव कोर्स है लाइफ टाइम एक्सेस के साथ, यानी दस साल तक भी आप, जब तक पेन ड्राइव ख़राब ना हो आपकी, तब तक आप देखते रहो, कितनी बार भी देखो, खुद देखो, अपने किसी रिश्तेदार को गिफ्ट कर दो, बच्चे को गिफ्ट कर दो, उसके भी बहुत काम आएगी। इस पेन ड्राइव के अंदर एक हज़ार से ज़्यादा लेसन है और जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं ना उनकी लिस्ट मैंने ये साइड में दे रखी है। Word, Excel, PowerPoint, Tally, Photoshop, Corel Draw, computer hardware, H T M L, बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और इस कोर्स के अंदर एक गिव अवे और भी है जो है कैनवा का कोर्स। अगर आप प्रोफेशनल ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाह रहे हैं तो ये कैनवा कोर्स आपके बहुत काम आने वाला है। और क्या-क्या मैं देने वाला हूँ अभी और सुनो, अभी तो लिस्ट बहुत लंबी है। अब ये पूरा बॉक्स जो है वो कितने का मिलेगा? आमतौर पे ये पेन ड्राइव हमारे पैनल पे पच्चीस सौ रुपये की यानी दो हज़ार पाँच सौ रुपये की मिलती है। इस रक्षाबंधन पे हम चार सौ रुपये का स्टिकर हम और फ्री दे रहे हैं। कुल मिला के आपको देने हैं तेईस सौ निन्यानवे रुपये। कोई कूपन कोड एंट्री नहीं करना, आपको सीधे वेबसाइट पे जाना है। description में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाइए, क्लिक करिए और अपनी बहन को दीजिए इस रक्षाबंधन पे बहुत ही खूबसूरत सा गिफ्ट, जिससे अपनी लाइफ को बहुत ही अच्छा बना सके। तो ये पेन ड्राइव आपके घर टाइम से पहुंचे, इसलिए टाइम से ऑर्डर करिएगा। और लास्ट में मेरी टीम में मनोज और तरुण आपकी हेल्प करने के लिए बैठे हैं। नीचे मैंने नंबर दे रखा है, नंबर पे कॉल करो, अभी बात करो अगर कोई भी डाउट है। और साथ में मैं आपको देने वाला हूँ आईएसओ सर्टिफिकेट। ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद एक ऑनलाइन एग्जाम होगा और मेरी टीम से आपको कांटेक्ट करना है, वो आपको देगी एक आईएसओ सर्टिफिकेट जिसे आप अपने रेज्यूमे के साथ ऐड कर सकते हो और किसी भी जॉब इंटरव्यू के अंदर लगा सकते हो। तो आशा करता हूँ ये video आपको पसंद आया होगा। आप ज़रूर से पेन ड्राइव कोर्स को ज्वाइन करोगे। description में मैंने लिंक दे रखा है, वहां से जाइए, ज्वाइन करिए, जाइए हमारी वेबसाइट P C skill dot in पर और वहां से ज्वाइन करिए पेन ड्राइव कोर्स को और अपना रिव्यू मुझे ज़रूर दीजिए और ये सारे गिव अवे का फ़ायदा उठाइए।
जब भी आप typing करने बैठेंगे तो अपने सामने एक टाइमर ज़रूर लगाएंगे। टाइमर लगाने से क्या होगा कि आपको ये पता चलेगा कि मैंने इतने समय में इतने शब्द टाइप किए हैं और कितने सही किए हैं, कितने गलत किए हैं, इस बात का अंदाज़ा आपको हो जाएगा, जिससे आप अपनी स्पीड को और भी निखार पाएंगे। तो जब भी आप typing शुरू करें तो ये जल्दबाजी ना करें कि मुझे बहुत तेज़ी के साथ में टाइप करना है। कोशिश करें कि मुझे जो भी शब्द मैं टाइप कर रहा हूँ वो सही टाइप करूँ, चाहे शुरुआत आपकी धीरे हो, बिल्कुल रेलगाड़ी की तरह कि जब शुरू होती है तो धीरे धीरे चलती है, बाद में गति कब पकड़ जाती है आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसी तरह से आपकी typing के साथ भी होगा कि जब आप सही शब्द टाइप करने लग जाएंगे तो कब आप गति पकड़ जाएंगे आपको खुद भी नहीं पता चलेगा कि कब आप पाँच की गति से लेके चालीस की गति तक आ जाएंगे। तो आपने अक्सर बहुत सारे लोगों को देखा होगा वो keyboard बिल्कुल भी नहीं देखते हैं, चाहे तो आप उनकी आंखों पे पट्टी बांध दो और आप बोलते जाओ तो आपके बोलने के साथ में टाइप करते जाएंगे। ऐसा आप भी कर सकते हो। एक तो ये नियमित अभ्यास की वजह से भी होता है और दूसरा जब हम शुरू से typing सीखते हैं तो हम बहुत सारी गलतियां यहीं पे करते हैं कि हम keyboard को देख के टाइप करने की कोशिश करते हैं। और जब भी आप keyboard को देख के टाइप करने की कोशिश करेंगे तो आपकी typing जो स्पीड है वो निश्चित करके कम होनी है। तो keyboard को नहीं देखना है, अपनी उंगलियों से अभ्यास करते जाइए शब्दों का, और जब आप शब्दों का अभ्यास करते जाएंगे तो वो जो शब्द हैं वो आपकी उंगलियों को ही याद हो जाएंगे और आपको भविष्य में कभी भी keyboard देख के typing करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आप एक प्रोफेशनल टाइपिस्ट कहलाने के साथ साथ में किसी भी एग्जाम को बड़े आसानी से क्रैक कर पाओगे। तो टाइप करते समय जो कुर्सी पे बैठने की पोजीशन है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। जब भी आप टाइप करने बैठे हैं तो एक स्टूल ले लें, आप जो पीछे सहारे वाली कुर्सी होती है उसको ना लें, एक सीधे स्टूल पे बैठ के सीधे बैठ के टाइप करें।
तो जब keyboard के पास में आपके हाथ रखे जाएंगे तो उसकी जो हथेली है वो कुछ इस तरह से आप सेट करेंगे। keyboard की जो बीच वाली रो है उस पर अपनी उंगलियों को सेट करने का बहुत सिंपल तरीका होता है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे इस keyboard पे दो बटनों के ऊपर कुछ उभार दिए गए होते हैं। ये उभार इसीलिए दिए गए होते हैं कि अगर आप keyboard को ना भी देख रहे हो तब भी आप अपनी उंगलियों से इसको महसूस करके अपनी उंगलियों को इस पर सेट कर पाएँ। तो एक बार जब आप अभ्यास करना शुरू करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ों के बारे में ज़रूर पता लग जाएगा। इसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ और भी है कि बहुत सारे लोग इस छोटी सी चीज़ पे ध्यान नहीं देते हैं कि जब वो typing कर रहे होते हैं या keyboard पे काम कर रहे होते हैं तो वो नियमित रूप से अपने नाखूनों को नहीं काटते हैं। तो अगर आप नाखून नहीं काटेंगे तो जो उंगलियों का सीधा प्रेशर है वो आपके keyboard के बटन पे नहीं जाएगा, पहले उसे नाखून आप पर टकराएगा। तो इसलिए जो आपके नाखून है वो अगर आप टाइप कर रहे हैं तो उनकी कटिंग ज़रूर आपको करनी है। थोड़े से भी अगर नाखून बढ़ेंगे तो आपकी जो typing की स्पीड है उस पर ज़रूर असर पड़ेगा। तो बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि जब भी वो typing सीखते हैं तो न्यूमेरिकल keyboard की typing को नहीं सीखते हैं, उसको इग्नोर कर देते हैं, जबकि ये बहुत महत्वपूर्ण है। मानो कि आप एक्सेल में डेटा एंट्री करने बैठ रहे हो, कहीं भी आपको बहुत लंबे न्यूमेरिकल्स टाइप करने हैं, नंबर टाइप करने हैं, मोबाइल नंबर टाइप करते हैं, आधार कार्ड नंबर टाइप करने हैं और आपको न्यूमेरिकल कीपैड की typing आती ही नहीं है, आपने उसकी प्रैक्टिस की नहीं है, तो वो जो बहुत कम समय का टाइम है उसमें आप बहुत ज़्यादा समय ले लोगे। keyboard के ऊपर दिए गए जो बटन है उनसे न्यूमेरिकल अगर आप टाइप करते हो तो छोटे मोटे नंबर्स टाइप करने के लिए तो ठीक है, लेकिन जब आपके पास बड़ा डेटा है तब आपको टाइप करने में बहुत परेशानी होने वाली है। तो न्यूमेरिकल कीपैड की typing ज़रूर सीखें। हिंदी typing के अंदर बहुत सारे शॉर्टकट्स होते हैं। अगर आपको ब्रैकेट बनाना है तो उसका शॉर्टकट अलग है, अगर आपको कुछ अलग तरह के अक्षर या सिंबल बनाने हैं तो उनको शॉर्टकट्स अलग हैं। तो ये शॉर्टकट्स आपको ज़रूर याद रखना है और इनकी भी कंटिन्यू आपको प्रैक्टिस करते रहनी है। अगर आप इन शॉर्टकट्स की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो बहुत सारी जगह पे अगर आपको कहीं ब्रैकेट लगाना है, कहीं कुछ आपको सिंबल देना है तो वो आप नहीं दे पाएंगे और इसकी वजह से भी आपकी जो स्पीड है उस पर फ़र्क पड़ेगा। तो आशा करता हूँ ये सारे तरीके आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे और नियमित रूप से आप typing की प्रैक्टिस घर पे ज़रूर करेंगे। देखो, नियमित रूप से typing की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। दिन में आपको एक से डेढ़ घंटा typing को ज़रूर देना है। भले ही आपको शुरुआत में ये बोरिंग लगेगा, बहुत सारी दिक्कतें आने वाली हैं। अगर ये बोरिंग लगने लग जाए तो वो अपना फेवरेट म्यूजिक बजा लो। ये सबसे बेस्ट टिप्स है। जब भी मैं typing करता था शुरुआत में मुझे बोर लगता था तो जो मेरा सबसे फेवरेट गाना होता था वो मैं प्ले कर लेता था और फिर उसके साथ में मैं typing करता जाता। तो एक बहुत अच्छा तरीका है कि अपना फेवरेट म्यूजिक को ऑन करके जब आप typing करने बैठोगे तो आपका मन भी लगा रहेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब आपकी जो typing है वो कंप्लीट हो गई है, कब जो टाइम है वो निकल गया है। तो आशा करता हूँ कि ये जो video है वो typing जो सीखने वाले लोग हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। इस video में कौन-कौन से tips हैं जो आपको बहुत अच्छे लगे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।